तीन ऐसे अमेजिंग स्टॉक्स जो आने वाले कुछ सालों में आपको करोड़ पती बनाने का दम रखते हैं अगर आप इन स्टॉक्स को हर डीप में एक सही प्राइस पर खरीदने का जिगर रखते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं ऐसे तीन स्टॉक्स के बारे में बात करूंगा जो आपके पोर्टफोलियो में होने ही चाहिए. चाहे कुछ हो जाए, सारा पोर्टफोलियो ही क्यों न बेचना पड़ जाए? लेकिन यह तीन स्टॉक्स भूल कर भी कभी बेचने की ना सोचे इस वीडियो में मैंने इन तीन स्टॉक्स का detailed fundamental analysis किया है जो आपको investment के regarding एक सही decision लेने में बहुत help करेंगे आज की इस वीडियो में जिन भी data points की बात की गई है ध्यान रहे उनके numbers time के साथ साथ उपर निचे आगे पीछे होते रहेंगे लेकिन आपको उन numbers से ज्यादा उन data points के concept पर ध्यान देना है जो आपको अपने लिए best stock find out करने में बहुत help करेंगे तो चलिए आपका कीमती समय वेस्ट किये बिना आज की stock talk शुरू करते हैं और कुछ नया सीखते हैं टॉप तीन की लिस्ट में मैंने सबसे पहले जिस कंपनी को रखा है उसका नाम है Mother Sun Sumi International Limited इस कंपनी का नाम इस कंपनी के चेर्मेन और उनकी माता जी के रिष्टे की बुनियाद पर रखा गया था माता जी मतलब Mother और बेटा मतलब Sun और दोनों को मिला कर कंपनी का नाम बन गया Mother Sun बाद में जब कंपनी ने जापान की Sumitomo वाइरिंग सिस्टम से गठ बंधन किया तो कंपनी का नाम Mother Sun से पढ़ गया Mother Sun Sumi International यह कंपनी मुख्य रूप से आटोमोबील्स के लिए Polymer Based Interior and Exterior Modules की भी Manufacturing करती है इसके साथ साथ Mother Sun Sumi इंडिया में पैसेंजर विहिकल्स के लिए वाइरिंग हारनेस की सबसे बड़ा निर्माता भी है कंपनी के अगर प्रोड़क्ट पोर्टफोलियो की बात की जाए तो कंपनी वाइरिंग हारनेस डिवीजन को खुद से Design and Manufacture करके Automotive और Non-Automotive Sectors को सप्लाई करती है मदरसन On Automotive Industry के लिए विजन सिस्टम्स की लीडिंग ग्लोबल सप्लाईर्स भी है जिसमें Interior Mirrors, Exterior Mirrors और Camera Based Detection Systems जैसे प्रोड़क्ट साते है इसके साथ साथ यह कंपनी Simple Plastic Parts to Highly Integrated Systems and Modules को भी Manufacture करके ग्लोबली सप्लाई करती है अगर कंपनी के Metal Products की बात की जाये तो इसमें Gear काटने के Tools, Off-Highway वाहनों के लिए Cabin, HVAC System, Shock Absorbers, Sheet Metal Parts, Clutches for Car and AC Compressors शामिल है इसके इलावा कंपनी ने Aerospace Industry में भी अपने Integrated Solutions, Products and Services प्रोवाइड करना शुरू की है क्यूंकि Companies सिर्फ Automotive Industry तक ही नहीं रहना चाहती बलकि उससे आगे बढ़कर Aerospace Industry में भी अपनी चाप छोड़ना चाहती है सिर्फ Hardware ही नहीं Mother Sun, Software Industry में भी अपने आपको धीरे-धीरे एक्स्पैंड कर रही है Mother Sun Group, Financial तोर पर बेहाल चल रही Companies को अक्वायर कर उनके infrastructure को अपने काम में लेकर खुद को profitable बनाने के लिए मशहूर है साल 2002 से लेकर अब तक Mother Sun Group कुल 25 कंपनीज को अक्वायर कर चुकी है जिससे इनको geographically and product line-up को मजबूत करने में बहुत ज्यादा मदद मिली है विजियो कॉर्प Limited जब financial crisis से जूँज रही थी तब Mother Sun Group ने इसे 160 करोड में खरीदा लिया था और आज विजियो कॉर्प दुनिया की सबसे बड़ी rearview mirrors बनाने वाली कंपनी है अगर इस ग्रुप की global presence की बात करें तो Mother Sun आज 40 से ज्यादा देशों में business कर रही है सीधे शब्दों में अगर कहा जाए तो Mother Sun सुमी का काफी फैला हुआ और stable business है लेकिन क्या यह business फैले हुए होने के साथ साथ profitable है भी या नहीं उसकी भी चर्चा कर लेते हैं Company की अगर price to earning ratio देखी जाए तो वो है 45 और अगर industry price to earning ratio देखी जाए तो वो है 35 यानि की stock price अभी अपने sector की बाकी की companies के मुकाबले थोड़ा ज्यादा चल रहा है Company की debt to equity ratio एक से नीचे है यानि की company के उपर नामात्र ही debt है जिसे company बड़े आराम से चुका सकती है इसके इलावा company की peg ratio एक से ज्यादा है जो इसके stock price को थोड़ा overvalued बनाती है company ने अच्छे returns दिये है और पिछले एक साल में company के share price में 110 प्रतिशत की jump देखने को मिली है जो सच में काबिले तारीफ है quarterly results की बात करें तो company काफी अच्छा perform कर रही है और अगर annual performance की बात करें तो company profits के काफी अच्छे numbers शो कर रही है cash flow के मामले में company के पास हमेशा से अच्छे खासे cash reserves रहे हैं अपने operations को smoothly perform करने के लिए no doubt मदरसन सुमी एक stable and profitable company है जो automotive sector में एक बहुत बड़ा योगदान दे रही है electric vehicles जो automobile industry का future है अगर आप उसमें invest कर रहे हैं तो मदरसन सुमी company को ignore नहीं कर सकते top 3 की list में दूसरे number पर जो company आती है उसका नाम है CZ Power and Industrial Solutions Limited Crompton Greaves Limited के नाम से जानी जाने वाली यह company power generation transmission and distribution से संबंधित products की designing, manufacturing and marketing में लगी हुई है इसका headquarter मुंबई में है और इस company की इकाईयां महाराष्टर, गोवा और मध्यप्रदेश में फैली हुई है CG Power की स्थापना 28 April 1937 को Crompton Parkinson Works Private Limited के रूप में की गई थी इसके बाद 1966 में इसका नाम बदलकर Crompton Greaves Limited कर दिया गया 2015 में अपने consumer product business को अलग करके इसे एक अलग एक independent corporate entity में merge करने के परिनामस्वरूप 2017 में company का नाम फिर से बदलकर CG Power and Industrial Solutions Limited कर दिया गया CG Power मुख्य रूप से एक B2B company है जो Power Systems and Industrial Systems जैसे fields में काम करती है Power Systems, CG Power की सबसे बड़ी business unit है जो मुख्य रूप से Power Transmission, Distribution, Power Solutions, Setting Up of Integrated Power Systems and Associated Services Businesses पर फोकस करती है अगर जियोग्राफिकली रेवन्यू की बात की जाए तो company का 90 प्रतिशत revenue domestic and 10 प्रतिशत revenue exports से आता है इन सब के इलावा CG Power, जापान की Renaissance, Electronics Corporation और Thailand की Stars Microelectronics के साथ साजेदारी में गुजरात के सानंद में 7,600,000 करोड रुपे के निवेश से semiconductor entities थापित करेगी Renaissance एक leading semiconductor company है जो specialized chipset बनाती है जो 12 अलग-अलग semiconductor सुविधाओं का संचालन करती है Renaissance, microcontroller, analog power और system on chip जैसे products की भी manufacturing करती है इस साजेदारी के तहट, CG Power Semiconductor Unit, Consumer, Industrial, Automotive and Power Applications के लिए हर दिन 15 मिलियन chips का निर्मान करेगी जो एक बहुत बड़ा नंबर प्रोडक्ट लाइन अप और विजन को देखते हुए, company काफी impressive लग रही है लेकिन क्या यह company investment के लायक है भी या नहीं, आइए उसे भी जान लेते हैं Company की price to earning ratio 131 है और इस sector के बाकी की companies की price to earning ratio चल रही है 55 यानि की CZ Power अपने sector की बाकी की companies के मुकाबले overvalued चल रही है Debt to equity ratio 0 है यानि की company के ऊपर किसी भी तरह ऐसा करजा नहीं है, जो इसको grow होने से रोके किसी company के ऊपर low debt या zero debt का होना, अपने आप में एक बहुत अच्छी बात होती है PEG ratio एक से ज्यादा है, यानि की company का share price अभी थोड़ा overvalued चल रहा है बीते 3 और 5 सालों में company ने जबरदस्त return दिया है, जो की एक और अच्छी बात है Company की inventory to turn over ratio 8 है, यानि की company की inventory 8 दिनों के अंदर निकल जाती है जिससे company के ऊपर अपनी inventory manage करने का ज्यादा stress नहीं है Quarterly company काफी अच्छा perform कर रही है, जिसके numbers आप अपनी screen पर देख सकते है अगर annual performance की बात की जाए, तो साल 2021 के बाद से company के profits में काफी अच्छा jump देखने को मिला है Cash flow के मामले में भी company positive दिखाई पड़ती है, जिससे company को अपने business operations रन करने में दिक्कत नहीं आएगी Domestic and foreign investors भी CG power में बढ़ चड़ कर invest कर रहे हैं, जो इस company को retailers के लिए भी lucrative बनाता है Overall देखा जाए तो CG power एक well established होने के साथ साथ एक fundamentally strong company है हाँ, company का share price थोड़ा overvalued जरूर चल रहा है, लेकिन यह price समय के साथ साथ घटता बढ़ता रहता है अगर आप इस company में एक long term investment की सोच लेकर आ रहे हैं, तो आपको company के share price से ज्यादा इसके fundamentals पर ध्यान देना चाहिए क्योंकि जिस company के fundamentals strong होते है, उसका share price कितना ही क्यों न overvalued हो जाए, लोग तब भी उसमें invest करते हैं टॉप तीन की list में तीसरे number पर मैंने जिस company को चुना है वो FMCG sector से belong करती है FMCG sector की एक ऐसी बहतरीन company जो किसी सोने से कम नहीं है और इसके products इतने famous और लोगों के इतने ज्यादा favorite हैं कि इनके बिना हर खुशी का कार्यक्रम अधूरा लगता है यह एक ऐसी company है जिसने भारत देश के घर घर तक Pepsi, 7up, Mirinda, Mountain Dew, Tropicana Juices जैसे drinks को पहुँचाया और साथ ही में इन drinks की parent company PepsiCo को भारत भर में famous कर दिया जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Warren Beverages Limited की जब PepsiCo Indian Market में expand करना चाहा रही थी, तब उसे एक ऐसे distribution partner की जरूरत थी जिसकी मदद से PepsiCo Indian consumers में अपनी जगह बना Indian soft drink market को capture कर सके उस समय Warren Beverages ही एक लौती ऐसी company थी, जो PepsiCo को expand करने में मदद कर सकती थी साल 1990 में PepsiCo and Warren Beverages Limited ने एक दूसरे से हाथ मिलाया और उस दिन के बाद से इन दोनों companies ने फिर कभी पीछे मोड़ा कर नहीं देखा देखते ही देखते, कुछ ही सालों में Warren Beverages Limited, Beverages Industry की king बन गई और PepsiCo की दुनिया भर में सबसे बड़ी franchise भी बन गई PepsiCo के franchise brands जैसे की Pepsi, Tropicana, Slice, Sting, Curcure, Aquafina, Lipton, Doritos, Mirinda, End Fritolay जैसे products को छोटे से लेकर बड़े शहरों तक distribute करती है इसके इलावा, Warren Beverages अपने खुद के brand जैसे की Jive, Rebused, Cream Bale, Aquaclear, Refresh के products की manufacturing and distribution का काम भी करती है Warren Beverages ने 10 से ज्यादा countries को अपने franchise rights एंड 4 countries को अपने distribution rights दे रखे हैं फिलहाल company का main focus अपने capex का इस्तिमाल कर खुद को और ज्यादा expand करने का है No doubt, Warren Beverages अपने sector monopoly companies में से एक है जिसको टकर देना दूसरी companies के लिए आसान नहीं होगा लेकिन क्या यह company investment के लिए सही है भी या नहीं आईए वो भी जान लेते हैं Warren Beverages Limited की price to earning ratio है 78 और industry price to earning ratio है 35 यानि की Warren Beverages अपने sector की बाकी की companies के मुकाबले अभी overvalued trade कर रही है Company की debt to equity ratio है 0.8 यानि की company के ऊपर अभी किसी भी तरह का इतना ज्यादा debt नहीं है जिसे company उतार नहीं सकती PEG ratio की बात करें तो वो है एक से थोड़ी ही ज्यादा है जिसे हम neutral ही मानेगे Inventory turnover ratio है 3 यानि की company का stock 3-4 दिन के अंदर ही सारा clear हो जाता है जो की अपने आप में एक बहुत अच्छी बात है COVID के बाद से company के profits में बहुत जबरदस्त जंप देखने को मिला है जिससे company की compounded sales growth 22 प्रतिशत और compounded profit growth 23 प्रतिशत तक बढ़ गई Returns की बात करें तो company ने बीते 3 और 5 सालों में अपने investors को अच्छे returns दिये है Cash flow के मामले में company के पास हमेशा से ठीक ठाक cash flows रहे हैं अपने business operations को perform करने के लिए Overall देखा जाये तो Varun Beverages Limited एक monopoly, visionary, end stable होने के साथ-साथ fundamentally strong company भी है अगर आप FMACG sector में invest करने की सोच रहे हैं तो Varun Beverages Limited को ignore नहीं कर सकते लेकिन किसी भी तरह की investment करने से पहले अपनी तरफ से सारी जाँच पड़ताल जरूर करें या किसी financial advisor से सलाह जरूर लें माई आपको इस वीडियो के जरीए किसी भी तरह की investment advice नहीं दे रहा हूँ मेरा इस वीडियो को बनाने का मकसद सिर्फ इतना है कि इन educational वीडियो के जरीए मैं अपनी knowledge and expertise का सही इस्तिमाल करते आपकी problem को solve कर सकूँ तो इसलिए इस वीडियो को सिर्फ और सिर्फ educational purpose के तौर पर ही देखा जाए अगर आप भी अपने portfolio के किसी भी stock का ऐसे ही detailed analysis करवाना चाहते हैं तो आप उस stock का नाम मुझे Instagram पर message कर सकते हैं जिसका link आपको नीचे description में मिल जाएगा उमीद करता हूँ कि आज की वीडियो से आपने काफी कुछ नया सीखा होगा ऐसी और informative वीडियो के लिए चैनल को subscribe करना न भूलें अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत शुक्रिया तो चलिए मिलते हैं अपनी next वीडियो में